आज हम पूरा खुलासा करने वाले हैं और रिव्यू करने वाले हैं M D H chana masala के बारे में। इसकी जानकारी देने से पहले हम आपको बता दें कि हम अपने चैनल पर इस प्रोडक्ट के बारे में कोई भी मतलब इसका जो हम प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, ना हमने किसी कंपनी या ब्रांड से कोई इसके लिए चार्ज दिया चार्ज लिया है और हम फ्री ऑफ कॉस्ट अपने चैनल पर M D H चना मसाले के बारे में पूरी और सही जानकारी आपको देने जा रहे हैं। हम सबसे पहले बता दें कि देखो कौन कौन लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। देखो कई बार क्या होता है कि व्रत होते हैं, फास्ट होते हैं, तो हम सोचते हैं कि यार इस मसाले में कहीं लहसुन तो नहीं है, प्याज तो नहीं है, इसको हम यूज़ करें अपने सैलेड पे या नहीं करें। तो व्रत वाले ये खा खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं, हम पहले आपको बता सक बता देते हैं। तो व्रत वाले लोग इसको खा सकते हैं। सामग्री बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी चीज़ों को मिलाकर ये बनाया जाता है। तो इसके अंदर लहसुन प्याज तो होता नहीं है, तो व्रत वाले फास्ट रखने वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। सामग्री इसमें होती है धनिए के बीज, पिसे हुए लाल मिर्च, हल्दी, जीरा, आयोडाइज्ड नमक, काली मिर्च, मेथी के पत्ते, सरसों, सूखा अदरक, कैसिया, इलायची, आम, लौंग, जायफल, जावित्री, हींग। ये सभी इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर ये पूरा नेचुरल तरीके से तैयार किया जाता है। तो इसको फास्ट रखने वाले यूज़ कर सकते हैं। बात कर लेते हैं अब हम इसको विधि के बारे में कि इसको कैसे यूज़ किया जाता है। तो दो सौ ग्राम चने को अतिरिक्त पानी के साथ रात भर के लिए भिगो दें, छानने वाले कपड़े से ढक दें। एक बड़े पैन में पचास ग्राम खाना पकाने का तेल गर्म करें। एक सौ बीस ग्राम कटे हुए लाल प्याज को सुनहरा भून होने तक भूनें। दो कटे हुए टमाटर एक सौ बीस ग्राम के करीब डालें और मिलाएं। बीस ग्राम chana masala एक छोटा चम्मच डालें। नमक और चिकी मटर पाँच मिनट तक चलाएं। फिर अस्सी मिलीलीटर ताज़ा पानी डालें, आधा चम्मच मिलाएं। फिर मीठा सोडा डाल दें, थोड़ा सा उबाल कर फिर ढक दें। धीमी आंच पर चालीस मिनट तक उबालें। वैकल्पिक वैकल्पिक रूप से बीस मिनट के लिए प्रेशर कुकर कर में इसको प्रेशर करें। चार सौ मिलीलीटर पानी और आधा चम्मच छोटा उसके साथ में इसको मिलाएं, मीठा सोडा डाल दें। काबुली चने के पैकेट पर खाना पकाने के निर्देश भी पढ़ लें। और अपनी जानकारी, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो छोले आप लोग बनाते हैं उसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, इस चना मसाले का, जो कि बहुत ही बेहतर है। कोई भी इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें, नुकसान की बात करें, तो हाँ, एक वजह से ये नुकसान कर सक कर देता है कि अगर आप छोले बना रहे हैं, चना बना रहे हैं, काले चने बनाने जा रहे हैं, तो अगर आप इसको यूज़ से ज़्यादा, लिमिट से ज़्यादा अगर इसको डाल देते हो, तो आप जानते हैं लिमिट से ज़्यादा तो कोई भी चीज़ होती है तो वो नुकसान ही करती है। तो लिमिट से ज़्यादा अगर आप इस मसाले को डालोगे तो ये आपके पेट को ख़राब कर सकता है। वैसे इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और जो छोले होते हैं, काले चने जो बनाए जाते हैं, उसके टेस्ट को बहुत ही अच्छा बना बना देता है ये M D H का chana masala. और आप इसको परचेज़ कर सकते हैं आराम से किसी भी जनरल स्टोर से। तो यही थी M D H चना मसाले के बारे में पूरी और सही जानकारी और रिव्यू हमारी तरफ से। हम आपके लिए अपने चैनल पर इसी प्रकार की अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आते रहते हैं। हम आपसे बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक और नई जानकारी के साथ। Thank you so much.